Hi guys, welcome to War of Aspirants channel. और अब exams की जो घड़ी है वो बहुत नज़दीक आ चुकी है। यूजी ट्रेडिशनल कोर्सेज में BSc BCom from 8 July, PG MA MSc MCom from 15 July और इसके अलावा ट्रेडिशनल कोर्सेज वाले भी ध्यान दीजिए, उन लोगों के भी exams जो 8 जुलाई से हैं वो भी अपनी प्रिपरेशन शुरू कर दीजिए, जिसमें बीपीएड के एग्जाम होने हैं, एमपीएड फर्स्ट सेमेस्टर है, MEd first and fourth semester है, BSc optometry second year and third year, MOT second year, MPT second year, BMM second and third year, BMRDIT second and third year, BMLT second and third year, BOT second and fourth year, BPT second and fourth year, BLEd second and fourth year, BA BEd second and fourth year, BSc microbiology second and third year, BSc biotechnology second year and third year, BFA second and fourth year, BVoc के सिक्स सेमेस्टर के exams और BSc computer science six semester, MJMC fourth semester और बीसीए वाले सिक्स सेमेस्टर, बीबीए वाले सिक्स्थ सेमेस्टर। और इसके अलावा भी बहुत सारे exams हैं, अ, कोई डाउट हो तो नीचे पूछ लीजिएगा, क्योंकि इतने सारे exams हैं, सबके नाम याद रखना भी थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। ठीक है, अपनी आप लोग प्रिपरेशन जरूर अच्छे से स्टार्ट करिए। ठीक, लेकिन जो मुद्दे वाली बात करनी है वो ये है कि जो exams होने हैं एलएलबी के और एलएलएम के, उनके संबंध में जो अभी पेंच फंसा हुआ है उसके ऊपर अब बात करने वाले हैं। देखिए, एक ही समय पर आपके जो ऑनलाइन ऑफलाइन एग्जाम है वो एक ही टाइम पे होने वाले हैं, एलएलबी, एलएलएम और बीएलएलबी। एलएलबी में फर्स्ट सेमेस्टर और सिक्स्थ सेमेस्टर, एलएलएम में फर्स्ट और फोर्थ सेमेस्टर, बीएलएलबी में टेंथ सेमेस्टर में ऑनलाइन और ऑफलाइन exams का जो टाइम और डेट है वो सेम रहेंगे। ऑनलाइन मोड में एग्जाम देने के लिए, अ, ऑलमोस्ट 14,000 यानी 14,000 स्टूडेंट्स ने इस ऑप्शन को, ऑनलाइन वाले माध्यम को चुना है। online exams कंडक्ट कराने के लिए यूनिवर्सिटी ने ऑनलाइन एग्जाम कराने के लिए 5 जुलाई तक प्रेजेंटेशन के लिए इनवाइट किया है विभिन्न कंपनियों को। देखिए, अ, होता क्या है कि कुछ कंपनीज होती हैं, कुछ संस्थान होते हैं, कुछ इंस्टीट्यूशंस होते हैं जो online exams कराते हैं। फॉर एग्जांपल मैं आपको दूं, जैसे एसएससी स्टाफ सिलेक्शन का एग्जाम टीसीएस कराता है, ठीक है, टा-, टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज। तो इस तरह से यूनिवर्सिटी ने कुछ और कंपनियों को, कुछ अन्य कंपनियों को इन्वाइट किया है फिफ्थ जुलाई तक कि आके प्रेजेंटेशन दीजिए कि आप लोग किस तरह से exams कंडक्ट करा सकते हैं। ठीक है, तो और इसके बाद 6 जुलाई को, सिक्स ऑफ जुलाई को यूनिवर्सिटी द्वारा online exams का प्रोसेस तय कर दिया जाएगा। ccsu के जो रजिस्ट्रार हैं धीरेन्द्र कुमार वर्मा के अनुसार उन्होंने ये बताया कि ऑनलाइन ऑफलाइन में जो पेपर का पैटर्न होने वाला है वो सेम पैटर्न पर सेम डे होने वाले हैं paper, same time same pattern same day. ठीक है, अब यहां पर इस पॉइंट पर एक बार फिर से जरा ध्यान दीजिए। अभी कल एक न्यूज आ रही है, देखिए बात को समझना मेरी बात ध्यान से, अभी वो कंफर्म तो नहीं है, मैं यहां पर इस बात को कंफर्म नहीं कह सकता कि वो कंफर्म है, लेकिन जिस हिसाब से यूनिवर्सिटी करने जा रहा है ऐसा भी हो सकता है कि जो कंपनी आपका online exam कराएगी तो हो सकता है, जैसे आप लोग सोच के बैठे हैं ना कि घर बैठे बैठे online exam हो जाएगा, क्योंकि जो ये 14,000 स्टूडेंट्स हैं इन्होंने ज़्यादातर यही सोचा होगा कि आपको घर बैठे बैठे online exam देने को मिल जाएगा, मोबाइल फ़ोन पर या लैपटॉप पर या पीसी पर। ठीक है, ऐसा भी हो सकता है, देखिए कंफर्म नहीं है, कंफर्म नहीं है, मैं फिर बता रहा हूं, लेकिन कल जो न्यूज़ आ रही थी अदर सोर्सेज से, या जो अभी भी आप इस पॉइंट को खुद पढ़ के देख लीजिए, ऑनलाइन एग्जाम कंडक्ट कराने के लिए यूनिवर्सिटी ने एग्जाम कराने, जो यूनिवर्सिटी एग्जाम कराने के लिए कुछ कंपनी को इन्वाइट कर रही है, ठीक है। ऐसा भी हो सकता है कि आप लोगों को online exam centre visit करना पड़े। कहने का मतलब ऐसा मत समझ लेना कि आपको घर बैठे बैठे ही ऑनलाइन पेपर देने को मिल जाएगा, ऐसा भी हो सकता है कि आपको घर छोड़ना पड़े। और इस यदि ऐसा होता है तो फिर कोई फायदा ही नहीं है ऑनलाइन एग्जाम कराने का, फिर तो ऑफलाइन ही बढ़िया। भाई यदि ऑनलाइन एग्जाम के लिए भी आपको घर छोड़ के जाना पड़ेगा, बाहर आपको विजिट करना पड़ेगा exam centre, तो फिर कोई फायदा ही नहीं है ऑनलाइन एग्जाम का, यदि ऐसा होता है तो, इन कंडीशन यदि ऐसा होता है, ठीक है, ये बात भी ध्यान रखिएगा। और ऐसा होने की संभावना जताई जा रही है कि ऐसा भी हो सकता है कि मान लो जो कंपनी, अब खुद सोचिए, जैसे एसएससी के एग्जाम टीसीएस कराती है, तो एग्जाम देने के लिए ऑनलाइन ही एग्जाम होता है, एग्जाम देने के लिए exam centre पर जाना पड़ता है। तो ऐसा भी हो सकता है कि आपके लिए कुछ exam centre निर्धारित कर दिए जाएं और आपको उन एग्जाम सेंटर्स पर जाना पड़े online exams देने के लिए। यदि ऐसा होता है, इनकेस यदि ऐसा होता है, तो फिर online exam का क्या फायदा, फिर तो ऑफलाइन ज़्यादा बेटर है भाई। यदि आपको घर छोड़ के जाना ही पड़ रहा है, आपको उस exam centre को विजिट करना पड़ रहा है घर छोड़ करके, ठीक है, ऐसा भी हो सकता है। लेकिन वेट कीजिए, छह जुलाई को पता चल जाएगा कि क्या होना है क्या नहीं होना, ठीक है। यदि डीयू की तरह, दिल्ली यूनिवर्सिटी की तरह कराते हैं तो फिर थोड़ा फायदा हो जाएगा, लेकिन यदि ऐसा होता है कि online exam centre visit करना पड़ेगा, देन फिर तो कोई फायदा ही नहीं है ऑनलाइन मीडियम को चुनने का, कोई फायदा नहीं है, ठीक है। अभी यही न्यूज़ है। अभी आपके जो डाउट होंगे वो आप लोग कमेंट में पूछ सकते हैं। बहुत ही जल्दी एक लाइव सेशन भी करने वाले हैं जिससे कि आपके जो जितने भी डाउट हैं उनका आंसर साथ के साथ दिया जा सके, ठीक है। इसके अलावा डाउट आते हैं B A B S C B com वालों के बैक से संबंधित। देखिए आपको भी बैक में भी आपको एक ही कोड का पेपर देना है, बैक वालों बैक वालों को भी एक ही कोड का पेपर देना है, ऐसा नहीं है आपको ज़्यादा कोड के पेपर, किस हर सब्जेक्ट के किसी एक कोड का ही पेपर देना है, हर सब्जेक्ट के एक ही कोड का आपको एग्जाम देना है। मैं आपको बार बार कई बार समझा चुका हूं, आज एक बार फिर से समझा दे रहा हूं। सपोज करिए एक सब्जेक्ट है हिस्ट्री, अब ये और ध्यान रखना कोड वाला जो सिस्टम है वो केवल और केवल B A B S C B com के लिए है। एक सब्जेक्ट है हिस्ट्री, इसके मान लीजिए दो पेपर होते हैं, मैं अपने पास से कोई भी कोड ले रहा हूं, मान लीजिए एक ऐसा है ए ट्वेंटी एट और इसका एक और कोड है ए ट्वेंटी नाइन, ऐसे मान लीजिए। एक और सब्जेक्ट ले लेते हैं, कुछ भी ले लेते हैं, जैसे मान लीजिए एक सब्जेक्ट ले लिया हमने मैथ्स, और मान लीजिए इसके तीन पेपर होते हैं, ठीक है। एक मैंने ले लिया ऐसे जीरो जीरो नाइन, कुछ भी ले लो अपने पास से, ऐसा ये मैं एग्जैक्टली नहीं ले रहा हूं, मैं आपके बस केवल और केवल समझाने की दृष्टि से बता रहा हूं, ठीक है। ये मान लीजिए तीन कोड में, मान लो मैथ्स के जो है तीन कोड के पेपर ऐसे इस तरह से होते हैं। तो होगा क्या कि आपको किसी भी केवल एक कोड का पेपर देना, मान लीजिए आप इस ए ट्वेंटी एट का पेपर दिया है तो इसमें जितने भी मार्क्स आएंगे उसी के हिसाब से आपको इस दूसरे वाले कोड के भी मार्क्स मिल जाएंगे। इन दोनों में से आपको कोई सा एक पेपर देना है, और फिर जैसे आप यहां पर देख पा रहे हो इन तीन में से आपको किसी भी एक का, या तो आप इसका इसका पेपर दे दीजिए, या फिर आप इसका दे दीजिए, या फिर आप इसका दे दीजिए। जो भी आप एग्जाम, जिस भी कोड का आप एग्जाम दे करके आएंगे उसी कोड के एग्जाम्स के मार्क्स के आधार पर आपको दूसरे वालों के मार्क्स मिल जाएंगे।
ठीक है। अब पेंच ये भी फंसा हुआ है कि एक, कुछ स्टूडेंट्स का एक पेपर ना अप्रैल में हो चुका है, तो यदि आपको लगता है कि आपका वो एग्जाम अच्छा हुआ था तो आप अब पेपर मत दीजिएगा। लेकिन यदि आपको लगता है कि आपका जो अप्रैल में एग्जाम हुआ था वो किसी एक कोड का, जैसे मैथ्स में एक कोड का एग्जाम हो चुका है, जूलॉजी में हो चुका है, यदि आपको लगता है कि वो आपका अच्छा नहीं हुआ था तो आप वापस दे सकते हैं। लेकिन ये बात ध्यान रखना, जो एग्जाम आप, आप अब देंगे उसके हिसाब से ही बाकी में मार्क्स मिलेंगे। जो पुराने वाला आपने अप्रैल में दिया उसके हिसाब से फिर नहीं मिलेंगे। यदि आप अब एग्जाम देने आप फिर से गए तो उसी सब्जेक्ट के किसी दूसरे कोड का उस केस में, और यदि आपको लगता है कि आपका पहले ही ऑलरेडी अच्छा हो चुका है तो फिर आपको उस सब्जेक्ट के अदर कोड का एग्जाम देने की जरूरत नहीं है। ये B A, B S C, B com वालों के लिए मैंने एक बार फिर से बताया, जिससे कि आपके जो डाउट्स हैं वो ना रहें। ठीक है, बात आ रही है सब समझ। और ये ऐसे नहीं हर सब्जेक्ट में ऐसे ही होना है। इसके अलावा यदि आपका जूलॉजी है तो वहाँ भी आपको इसी तरह से होने वाला है। मान लो जी, मान लीजिए इसमें भी तीन कोड में पेपर होता है तो आपको किसी इसका वैसे एक कोड का शायद पेपर हो चुका है, तो यदि आपको लगता है कि वो ऑलरेडी आपका अच्छा गया तो आपको बाकी के देने की जरूरत नहीं है। लेकिन आपको लगता है कि नहीं ठीक नहीं हुआ तो फिर आप लोग दे सकते हैं। ठीक, अच्छा, इसके अलावा यदि आपके कोई डाउट बचते हैं तो आप लोग कमेंट में पूछ लीजिएगा, आपको रिप्लाई मिल जाएगा। और बहुत सारे डाउट आते रहते हैं, मैं जो आंसर बनता है वो मैं साथ के साथ, यदि नोटिफिकेशन मुझे दिख जाता है तो मैं साथ के साथ ही उनके आंसर दे देता हूँ। कई बार नोटिफिकेशन नहीं दिखता है, उसमें एक दो दिन बाद जा करके जब मैं मैनुअली वीडियो पे जाता हूँ उसके बाद फिर मुझे देखने पड़ते हैं कि किस किस के क्या कमेंट्स हैं, उसके बाद दिखता है। ठीक है, चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का जुड़ने के लिए, और जैसे ही नया अपडेट आता है आप लोगों को सूचित कर दिया जाएगा। वार ऑफ Aspirants चैनल से जुड़ने के लिए आपका धन्यवाद।